नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Pre bstc exam 2019 के लिए इम्पोर्टेंट राजस्थान सामान्य ज्ञान के क्वेश्चनों के बारे में। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है दोस्तों उसे भी प्रेस कर दें, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, वीडियो को अंतिम समय तक देखना। वीडियो के अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, उदयनाथ पर्वत राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है जयपुर, अजमेर, अलवर, उदयपुर। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा अलवर, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों ज़्यादातर स्टूडेंट इस क्वेश्चन का उत्तर कर देते हैं उदयपुर, क्योंकि यहाँ पर उदय दे रखा है इसलिए उदयपुर कर देते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है इसका उत्तर अलवर है। उदयनाथ पर्वत अलवर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बातारी फुलवारी नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? ऑप्शन है विजयदान देथा, विजय सिंह पथिक, माणिक्यलाल वर्मा, शिवचंद्र भरतिया। तो दोस्तों बातारी फुलवारी विजयदान देथा की रचना है, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जयपुर शहर को गुलाबी रंग किस राजा के द्वारा दिया गया? तो दोस्तों जयपुर शहर को गुलाबी रंग है वो किस राजा द्वारा दिया गया था? तो ऑप्शन आपके सामने है, प्रताप सिंह है, राम सिंह द्वितीय, सवाई जय सिंह है, ईश्वरी सिंह है। तो दोस्तों इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, राम सिंह द्वितीय द्वारा जयपुर शहर को गुलाबी रंग दिया गया था। चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर इतिहास में जौहर होने का उल्लेख नहीं पाया जाता है? तो दोस्तों इनमें से कौन सा स्थान है जहां पर इतिहास में जौहर नहीं हुआ? ऑप्शन ए है गागरोन, यहाँ पर जौहर हुआ है, रणथंभौर में भी हुआ है, जालोर में भी हुआ है। तो इसका उत्तर हो जाएगा सिरोही, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। सिरोही में इतिहास में कोई भी जौहर नहीं हुआ है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में सूती मिलों की संख्या है? ऑप्शन है बीस, तेईस, बाईस, इक्कीस। तो दोस्तों राज्य में तेईस सूती मिलें हैं, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। कितनी सूती मिले हैं? तेईस।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मालवी गोवंश किस जिले में पाई जाती है? मालवी गोवंश है दोस्तों कौन से जिले में पाई जाती है? ऑप्शन है कोटा, चूरू, पाली, दौसा। तो इसका उत्तर हो जाएगा कोटा, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहरोड पशु मेला कहाँ लगता है? बहरोड पशु मेला सातवां का ऑप्शन है बीकानेर, नागौर, अलवर, टोंक। तो दोस्तों बहरोड पशु मेला राजस्थान के अलवर जिले में लगता है, यानी कि इसका सी ऑप्शन है राइट हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, चंपाकली पंचमढ़ी मंडली नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? ऑप्शन है गले में, हाथ में, सिर पर, पैर में। तो दोस्तों चंपाकली पंचमढ़ी मंडली ये आभूषण गले में पहने जाते हैं, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कलीला दमना किस चित्र शैली के दो पत्र है? ऑप्शन है हाड़ौती शैली, मेवाड़ शैली, जोधपुर शैली, जयपुर शैली। तो दोस्तों कलीला दमना दो पत्र है, ये है मेवाड़ शैली के, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, मयूर बीड़ी का कारखाना किस जिले में स्थित है? मयूर बीड़ी का कारखाना, ऑप्शन है टोंक, भीलवाड़ा, नागौर, दौसा। तो दोस्तों मयूर बीड़ी का कारखाना राजस्थान के टोंक जिले में स्थित है, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य का एकमात्र नृत्य जो बिना वाद्य यंत्र के किया जाता है, बिना वाद्य यंत्र के किया जाने वाला राजस्थान राज्य का एकमात्र नृत्य कौन सा है? ऑप्शन है नूर, रायण, वालर, डांग। तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, वालर। अगला क्वेश्चन है, दीपावली पर किया जाने वाला नृत्य है। ऑप्शन है गरबा, घूमर, गवरी, फेजन। तो दोस्तों दीपावली पर किया जाने वाला नृत्य है वो है फेजन नृत्य, यानी कि इसका डी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। तेरहवां क्वेश्चन है, तोरावटी बोली किस क्षेत्र की प्रसिद्ध है? ऑप्शन है अलवर दौसा, जयपुर सीकर, चूरू नागौर, टोंक बूंदी। तो दोस्तों तोरावटी बोली तोरावटी क्षेत्र में बोली जाती है, जो कि जयपुर सीकर का क्षेत्र कहलाता है, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कर्नल जेम्स टोड ने किस शिखर को संतों का शिखर के नाम से संबोधित किया है? ऑप्शन है अचलगढ़, बैराट, शेर, गुरु शिखर। तो दोस्तों कर्नल जेम्स टोड ने गुरु शिखर को संतों का शिखर कहा है। दोस्तों गुरु शिखर है, इसकी ऊंचाई कितनी है? 1722 मीटर है। ये ध्यान रखना दोस्तों। इसी गुरु शिखर की चोटी के ऊपरी स्थान पर, ऊपरी स्थान पर गुरु दत्तात्रेय ऋषि का मंदिर है, जिसकी ऊंचाई है पाँच मीटर और पाँच मीटर साथ में मिल जाता है तो क्या होता है, सत्रह सौ सत्ताईस मीटर ऊंचाई हो जाती है। लेकिन ऑप्शन में आपको सत्रह सौ बाईस और सत्रह सौ सत्ताईस दोनों मिले तो दोस्तों सत्रह सौ बाईस इसका राइट होगा। दोस्तों एक बार कर्नल जेम्स टोड गुरु शिखर पर घूमने के लिए गए थे तो वहाँ पर उन्हें संत बहुत दिखाई दिए, इसी कारण कर्नल जेम्स टोड ने इसे संतों का शिखर कहा था। दोस्तों राजस्थान में जो शुरुआती तीन चोटियाँ हैं वो तीनों की तीनों सिरोही जिले में स्थित है, जैसे गुरु शिखर, शेर और जरगा। गुरु शिखर है, इसकी ऊंचाई सत्रह सौ बाईस मीटर हो गई। शेर है, इसकी ऊंचाई कितनी होगी, पंद्रह सौ सतानवे मीटर। और इसके बाद में है दिलवाड़ा, इसकी ऊंचाई होगी चौदह सौ बयालीस मीटर। ये तीनों चोटियां दोस्तों गुरु शिखर, शेर और दिलवाड़ा, ये राजस्थान के सिरोही जिले में स्थित है। इसके बाद में चौथी जो चोटी है वो है जरगा, जो कि उदयपुर जिले में स्थित है और उसकी ऊंचाई है चौदह सौ इकतीस मीटर। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जरगा पर्वत किस जिले में स्थित है, तो आपको याद रखना है उदयपुर जिले में। पांचवी अचलगढ़ है, तेरह सौ अस्सी मीटर उसकी ऊंचाई है। और छठी रघुनाथगढ़ जो कि सीकर जिले में स्थित है, उसकी है एक हज़ार पचपन मीटर ऊंचाई। तो आपको ये इतने फैक्ट है इस क्वेश्चन से ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देवनारायण जी के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है झुंझार जी, उदय सिंह, केहर, काला और बाला। तो दोस्तों देवनारायण जी के बचपन का नाम था उदय सिंह, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धनोप माता का मंदिर किस स्थान पर है? तो दोस्तों धनोप माता का मंदिर सांगरिया भीलवाड़ा में स्थित है, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। यहाँ पर संगरिया लिखा हुआ है दोस्तों, ध्यान रखना संगरिया, ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ये संगरिया भीलवाड़ा के धनोप गांव में धनोप माता का मंदिर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, केला पानी तीर्थ स्थल स्थित है। ऑप्शन है बांसवाड़ा, बूंदी, डूंगरपुर, बारां। तो दोस्तों केला पानी तीर्थ स्थल कहाँ पर स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बांसवाड़ा में, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, शाही जामा मस्जिद जो बारां में स्थित है किसके समय की बनी हुई है? ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी, शेरशाह सूरी, औरंगजेब, हुमायूं। तो दोस्तों शाही जामा मस्जिद जो कि बारां जिले में स्थित है यह औरंगजेब के समय की बनी हुई है, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, दिल्ली के लाल किले की तर्ज पर बना हुआ राजस्थान का किला कौन सा है?
ऑप्शन है नाहरगढ़ बारह, नाहरगढ़ जयपुर, आमेर जयपुर, जयगढ़ जयपुर। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा नाहरगढ़, जो कि बारह में स्थित है वो वाला नाहरगढ़ है दोस्तों। एक नाहरगढ़ जयपुर में भी स्थित है। तो दिल्ली के लाल किले की तर्ज पर बना हुआ राजस्थान का किला है नाहरगढ़ बारह वाला, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बजरंग पशु मेला कहाँ लगता है? ऑप्शन है बाड़मेर, नागौर, भरतपुर, ए वैसा दोनों। तो दोस्तों इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि बाड़मेर और भरतपुर, इन दोनों स्थानों पर, दोनों जिलों में बजरंग पशु मेला लगता है। अब बाड़मेर का दोस्तों एक स्थान जिसका नाम है सिंदरी, सिंदरी, यहाँ पर बजरंग पशु मेला लगता है। और भरतपुर का स्थान उच्चैन, यहाँ पर भी बजरंग पशु मेला लगता है। अब दोस्तों बात करते हैं जो प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको पूर्व के मॉडल पेपर में पूछा गया था उसके बारे में। क्वेश्चन था कि राजस्थान में शीतकाल में होने वाली वर्षा मावठ किन कारणों से होती है? तो दोस्तों उसका उत्तर था पश्चिमी विक्षोभ के कारण, यानी कि बी ऑप्शन उस क्वेश्चन का राइट था। और आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन आपके सामने है कि बाटाडू का कुआं जिसे रेगिस्तान का जल महल कहते हैं किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आपको देना है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को कीजिए लाइक और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए शेयर। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।